हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे muli bhaji की सब्ज़ी। इसमें आयरन भरपूर भरपूर मात्रा में होती है। जितनी भी हरी पत्तेदार सब्ज़ियाँ अभी आ रही है ना मार्केट में, वो बहुत ही अच्छी फ़ायदेमंद होती है हेल्थ के लिए। तो आप इन्हें ज़रूर से खाइए, बनाइए। तो आज मैं बना रही हूँ muli bhaji की recipe. तो ये देखिए हमारे यहाँ इस तरीके से आती है muli bhaji. अभी ये शुरुआत की है तो इसमें जो muli है ना, वो अभी बहुत ज़्यादा मात्रा में नहीं है। छोटी छोटी सी है, पतली पतली सी muli लगी है इसमें। और ये भाजी के नाम से ही बिकती है अभी यहाँ पर। तो ये वाली muli मैंने ले ली है। तो मैंने इसे अच्छे से धो लिया है। उसके बाद इसे बहुत बारीक बारीक काटना है हमें। जो पतली पतली सी जो muli थी ना, उसे भी मैंने इसमें काट दिया है साथ में। तो इसे मैंने साफ़ करके एक अलग प्लेट में निकाल करके रख लिया है। यहाँ पर मैंने दो चम्मच तेल डाल दिया है कढ़ाई में। अब इसमें जाएगा खूब सारा लहसुन। लहसुन का फ्लेवर इसमें बहुत ही अच्छा आता है। जो भाजियाँ हम यहाँ पर बनाते हैं ना छत्तीसगढ़ में, उसमें बहुत सारी भाजियाँ ऐसे ही बनती है सिंपल। उनमें जीरा, राई और बहुत सारे मसालों का उपयोग हम नहीं करते हैं। सिंपल तरीके से बनाते हैं और बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। तो अगर आपने इस तरीके से ट्राई नहीं किया है तो आप ज़रूर करके देखिए इसे। यहाँ पर लगभग सात आठ कली लहसुन थी, जिसे मैंने इस तरह से बारीक बारीक काट लिया है। तो लहसुन का कलर जैसे ही हल्का सा ब्राउन हो जाए, इसमें हम सूखी लाल मिर्च डालेंगे। तो चार सूखी लाल मिर्च है यहाँ पर। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें, जितना भी आप तीखा खाना पसंद करते हैं उसके हिसाब से। पहले हम लहसुन डालेंगे, उसके बाद मिर्ची डालेंगे। यदि हम मिर्ची पहले डाल देंगे तो मिर्ची जल्दी से जल जाएगी, इसलिए पहले लहसुन को डाला हमने, उसके बाद फिर मिर्ची डालेंगे। मिर्ची का कलर भी हल्का सा ब्राउन करना है हमें, मिर्ची अच्छी सी क्रंची हो जाए। उसके बाद हम इसमें कटी हुई भाजी डाल देंगे। ये जो भाजियाँ होती है वो आँख के लिए, पेट के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है। इसमें फाइबर की मात्रा बहुत ज़्यादा होती है। सारी भाजियों को मैंने डाल दिया है। यहाँ पर मैंने एक मुट्ठी चने की दाल भिगाई थी, धो करके इसे आधा घंटा पहले भिगा करके रख दीजिए आप। एक घंटा भीग जाएगी तो और भी अच्छी बात है। तो जब भी आपको भाजी बनाना है तो आप सुबह से ही भिगा दीजिए दाल को, तो इसे पकने में ज़्यादा टाइम नहीं लगती है। तो भाजी के ऊपर ही हम चना दाल भी डाल देंगे, मिक्स कर लेंगे इसे और ढक करके इसे दो मिनट के लिए पकने देंगे। तो लगभग मैंने इसे तीन मिनट पका लिया है। अब चलिए चेक कर लेते हैं इसे।
यहाँ पर हम स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। चम्मच चला करके मिक्स कर लेंगे और इसे फिर से तब तक पकाएँगे जब तक कि भाजी और और चने की दाल जो हमने डाला है ना, वो अच्छे से पक ना जाए। तो बीच बीच में आप इसे चेक करते रहिए और इसे अच्छे से पका लीजिए। तो लगभग पाँच मिनट हम पका लेंगे इसे। और अब मैंने पाँच मिनट इसे पका लिया है, अब देख लेते हैं हम फिर से इसे। तो यहाँ पर तीन देसी टमाटर मैंने लिया है काट करके, उसे भी इसी में डाल देंगे और इस तरह से भाजियों के नीचे नीचे में हम टमाटर डाल देंगे। तो टमाटर को हम नीचे इसलिए करते हैं, ये सब्जियों के भाप के साथ में मिल कर के बहुत जल्दी गल जाती है। तो इस तरह से साइड में या बीच में करके आप इसे ढक दीजिए सब्जियों से। और इसे हमें तब तक पकाना है जब तक कि सारा जो पानी है ना ख़त्म ना हो जाए और टमाटर भी अच्छे से पक ना जाए। टमाटर पकने के बाद हम इसे थोड़ी देर और भून लेंगे ताकि टमाटर का जो कच्चापन है वो ख़त्म हो जाए। तो लगभग पाँच से सात मिनट बाद ये देखिए टमाटर भी गल चुकी है और भाजियों ने जो भी पानी छोड़ा था ना वो भी सारी सूख चुकी है इसमें। तो तैयार है हमारी muli bhaji. अगर आप चाहें तो यहाँ पर हल्दी या जो भी आप डालना चाहते हैं अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं, लेकिन हम लोग यहाँ पर ऐसे ही सिंपल बनाते हैं, इसमें हल्दी वगैरह कुछ भी नहीं डालते हैं। ये बहुत ही अच्छी लगती है, आप चाहे दाल चावल के साथ में खाएं या रोटी के साथ में खाएं, बहुत टेस्टी लगती है ये भाजी। तो आप एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिए इस तरह से। अगर आपको आज की recipe अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और अगर आप नए हैं तो चैनल को subscribe कर लीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री कृष्णा।